नमस्कार, सर्व पितृदेवेभ्यो नमः। बोलो पितृदेव भगवान की जय। मित्रों, पितरों का परम पावन आशीर्वाद आप सबके जीवन में सदैव सकारात्मकता दे, पितरों की कृपा आप सब पर बरसे, इसके लिए हम प्रार्थना करते हैं ईश्वर से। इस समय जब आप यह कार्यक्रम देख रहे हैं, हम गया जी में उपस्थित हैं। हमारा कार्यक्रम यहाँ चल रहा है 19 तारीख से। बहुत सारे लोग अभी भी फ़ोन कर रहे हैं कि गुरुजी अंतिम तीन दिन बचे हैं, हम विलंब से जाने, अब हमारा रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। तो ऐसे लोगों के लिए 23 तारीख से मूल पिंडदान और भागवत पोथी संकल्प कराने की व्यवस्था हमने कर दिया है। ऐसे लोग तत्काल हमारे दिए गए नंबर्स पर व्हाट्सएप कर दें। तीन दिन गया जी पिंड दान या तीन दिन पितर शांति लिख करके कार्यालय की तरफ से संपर्क किया जाएगा। आप अंतिम तीन दिनों में आ भी सकते हैं। आने के लिए हमने कभी रोका ही नहीं। जब हम कोविड में नहीं रोके तो इस वर्ष कैसे रोकेंगे। अभी तो बड़ा मेला चल रहा है, बड़े-बड़े दिग्गजों का यहाँ पर भागवत कथा चल रहा है। हमारे भी दिग्गज आचार्य योगेश प्रभाकर जी का भागवत कथा चल रहा है। तो आप इसमें मूल पोथी पाठ के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, संकल्प ले सकते हैं। हम आपके साथ विद्यमान रहेंगे, बने रहेंगे। तो अंतिम तीन दिन का विशेष लाभ आपको हम देने के लिए ही ये कार्यक्रम कर रहे हैं। खास तौर पे वो लोग जो अभी तक हरिद्वार, त्र्यंबकेश्वर आदि जगहों पर खाना पूर्ति के रूप में करवा दिए काम, लेकिन उनको लाभ नहीं मिला। दूसरी चीज, ऐसे लोग जो सामूहिक बसों के द्वारा गया जी गए और वहाँ देखिए, जब तक हमको विधि की जानकारी नहीं होगी, हमें किसी भी कार्य का पूर्ण प्रतिफल नहीं मिलेगा। हम जानते हैं सिर्फ आपके आशीर्वाद, पितरों के आशीर्वाद के लिए। मतलब यह है कहने का कि पैसा सब लेते हैं, पैसा हम भी लेते हैं, लेकिन हमारा पैसा इसलिए फल जाता है क्योंकि हम कार्य करके देते हैं। मैं आपको बताऊं, पिछली बार हम अपने माता-पिता को भी बुलाए थे गया जी वाले प्रोग्राम में, तो सन 2008-9 में पिताजी पूरे भारत का भ्रमण किए थे, जिसमें ये भी एक स्थान था, बारह ज्योतिर्लिंग थे, करीब 40 दिवसीय यात्रा थी बाबूजी की। तो इस बार जब हम, पिछली बार जब हम अपने साथ ले गए तो जब उनको बाकी चीज़ देखे तो अपना कपार पकड़ के बैठ गए। कहे अब विष्णुपाद में अंदर कोई ले ही नहीं जाता है। हमारे यजमान जो यहाँ से जाते हैं उनको प्रॉपर हमारे पंडा बाबा जो वहाँ के मूल पुजारी भी हैं विष्णुपाद के, वो बिल्कुल उसी के स्थान पर बैठा करके और आपका पूजन अर्चन करवाते हैं। प्रेत शिला पूरा चढ़वा देता हूँ मैं, मतलब आपको उसी दिन से शांति महसूस होने लग जाती है जब हमारा कार्यक्रम आरंभ होता है। और भगवती की कृपा रही, हमारे पितरों का, आप सबके प्रेम का आशीर्वाद, पुण्य प्रताप रहा, तो अब तो ये अनवरत अंतिम सांस तक चलता रहेगा। हर वर्ष हम जाएंगे, ये चौथा वर्ष हमारा है, 4 साल लगातार दोनों कोविड में हम गए, वेव 1 वेव 2 दोनों में मैं गया। और ठाकुर जी की कृपा, पितरों का पुण्य प्रताप, किसी को बीमारी नहीं, किसी को छींक नहीं, क्योंकि हमारा भाव पवित्र रहता है। और भैया फलता तो भाव है, फलेगा तो वही। तो देर मत करिए, 3 दिवसीय अभी बचा हुआ है, जल्दी से आप इसको सम, सम, समय ले लीजिएगा। बाकी 7 दिवसीय तो हो चुका है, वो तो चल ही रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबकी पितरों का आशीर्वाद आपको मिलता रहे, हमें मिलता रहे। धन्यवाद, नमस्कार।